Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. To the Point एक ऐसी सीरीज है जहां पे हम लोग करंट अफेयर्स की बात करते हैं बहुत ही प्रिसाइज तरीके से, बहुत ही To The Point तरीके से, उस कॉन्टेक्स्ट से कि क्या सवाल है उस टॉपिक से जो कि आपका प्रीलिम में आ सकता है। What it means is कि इस वीडियो के अंदर आपका एक टॉपिक जो है वो कवर हो जाएगा, कोई भी एक पर्टिकुलर टॉपिक जो भी हम वीडियो के अंदर उसको सिलेक्ट करते हैं, मतलब थ्रू एक लंबे प्रोसेस के थ्रू कि कौन से तीन टॉपिक्स हफ्ते में देने हैं जिनके ऊपर सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी है सवाल आने की। उसके बाद वो टॉप एक टॉपिक यहाँ पे अच्छे तरीके से डिस्कस होता है and once you watch this complete video तो आपका वो टॉपिक डन हो जाता है। What it means is कि you can consider that topic to be done for your UPSC prelims examination, right. तो आज का जो हमारा टॉपिक है that is, अभी आपने देखा होगा न्यूज में, this corvette, anti submarine warfare corvette has been launched, जिसका नाम है INS Androth, है ना। अब एंड ये क्या चीज है, इसकी क्या डिजाइन है, है ना, और इसके साथ में ये कौन सी क्लास के अंदर फॉल करता है, किस चीज के ऊपर इसका नाम रखा गया है और किसने इसको बिल्ड किया है, तो ये सारी चीजें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Before that let me tell you about Abhimanyu IAS. It's a platform that prepares you for your various UPSC and PCS examinations. This platform, Abhimanyu IAS, has experience, has experience of uh, more than 23 years and has given out more than 2200 positive results since 1999. तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसको आप ट्रस्ट कर सकते हो। अभी हम चलते हैं आज के टॉपिक में, फिर मैं आपको बताऊंगा कि जैसे To The Point के अंदर तो हम बहुत To The Point तरीके से एक टॉपिक कवर करते हैं, and if you wish to cover current affairs holistically तो वो क्या तरीका है उसका, what is the opportunity that you have from Abhimanyu IAS, ताकि आपका करंट अफेयर्स ओवरऑल जो है पूरे तरीके से जो है डन हो जाए once and for all. Topic शुरू करते हैं पहले, वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताता हूं कि क्या कोर्स है वो और उसकी क्या स्ट्रेटेजी है। तो इनकेस अगर आपको कोर्स नहीं भी लेना तो भी आप वो स्ट्रेटेजी सुन सकते हैं कि किस तरीके से करंट अफेयर्स जो है वो कवर किए जाते हैं। INS Androth, सबसे पहले हम देखते हैं कि एंड्रॉट वर्ड क्या है, कहां किसके ऊपर नाम रखा गया है। एंड्रॉट आइलैंड, तो ये जो आईएनएस है ये एक आइलैंड के ऊपर नाम रखा हुआ है इसका। Androth island, also known as Androth Island, is a small inhabited island in the UT of Lakshadweep, a group of 36 coral islands scattered in the Arabian Sea. आपको लक्षद्वीप के बारे में पता है। और जो डिस्टेंस है इसका कोची से, that is 293 kilometres west to the city of Kochi, right. तो ये वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर कोई आपका मान लो भी हरियाणा का एग्जाम आ रहा है तो अगर वो पूछेंगे भी, इन केस अगर पूछते हुए चांसेस बहुत कम है, तो वो यही पूछेंगे कि एंड्रॉट क्या चीज है, किसके ऊपर नाम रखा हुआ है, या फिर जैसे कि ये अर्नाला क्लास की एक शिप है, अर्नाला क्लास ये किसके ऊपर नाम रखा हुआ है, राइट, या फिर अर्नाला क्लास के ऊपर ओवरऑल क्वेश्चन आ सकता है। अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड इससे आया तो फिर हम देख लेते हैं अभी। INS Androth the second in a series of 8 anti submarine warfare shallow watercraft. Her word इसमें आपको कुछ ना कुछ बता रहा है। Anti submarine warfare shallow watercraft है ये, है ना। और ये कहां लॉन्च हुआ है? ये कोलकाता में रिसेंटली लॉन्च हुआ है। थोड़ा बैकग्राउंड देख लेते हैं इसका। और इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है for the eight A S W S W C, A S W S W C क्या हुआ? Anti submarine warfare shallow watercraft. एक तो देखो, मैं एक और चीज यही बोलना चाहता हूं कि इसके ऊपर भी सवाल आ सकता है कि अर्नाला क्लास के अंदर जो है टोटल कितनी शिप्स का कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है, कितनी शिप्स का ये आने वाला है। जैसे हमको बाकियों को पता है किसी का 6 है, किसी का 5 है, तो इसका है 8। तो this is the second one, it is 2 of 8, right. The contract for building of 8 ASW SWC ship was uh, signed between the Ministry of Defense and GRSE. ये अप्रैल 2019 में ये जो है कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था। उसके बाद में लग रहा था कि इसके ऊपर शायद सवाल आ सकते हैं, पर ये मोस्टली कवर नहीं हुआ है। बट अब क्योंकि शिप्स जो हैं वो लॉन्च होने लग गई हैं, एक अभी I think दिसंबर में लॉन्च हुई थी और एक अब मार्च में लॉन्च हो गई है, राइट। अब इसके ऊपर इस साल सवाल आने के चांसेस जो हैं थोड़े से ज्यादा हैं। और जीआरएसई की क्या है full form? Garden Reach Ship Builders and Engineers. तो ये इनके थ्रू ये बिल्ड हो रहा है, राइट। तो इसके ऊपर भी एक डायरेक्ट सवाल जो है आपको पीसीएस वगैरह के अंदर देखने को मिल सकता है कि किसके थ्रू बिल्ड हुई है, right. INS Arnala was the first of the 8 indigenously built ASW SWC. देखो, हालांकि ये स्टेटमेंट बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड लग रही होगी, पर यहां पे एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए हिडन है कि इंडिजिनसली बिल्ट है ये, राइट। सो इंडिजिनसली बिल्ट है, यहीं पे बनाए गए हैं ये। और INS Arnala was the first of the 8 indigenously built, और इस पूरे प्रोजेक्ट को अर्नाला क्लास क्राफ्ट्स ही बोलते हैं, राइट। ये अर्नाला क्लास के अंडर फॉल करता है। INS Androth is a Arnala class craft. These Arnala class of ships are expected to replace the in-service Abhay class ASW corvettes of the Indian Army. Again an important point, हमने I think to the point में एक वीडियो में इसको INS अर्नाला को भी कवर किया हुआ है। उसके अंदर हमने इसकी पूरी टेक्निकलिटीज देखी है और हमने डिस्कस किया था प्रोजेक्ट 75 के बारे में। क्या है प्रोजेक्ट 75, आप उस वीडियो में जाके जरूर देख सकते हैं। और अभी हम चलते हैं आगे, जो यहाँ पे अगेन इंपॉर्टेंट चीज है that is कि ये किसको रिप्लेस करेगा, जो इन सर्विस है अभी Abhay class ASW anti submarine warfare corvettes को ये जो है अर्नाला क्लास जो है रिप्लेस करने वाला है। Again a very important point, आपके प्री के अंदर इसको पूछा जा सकता है। यूपीएससी के अंदर पूछे जाने के थोड़े से कम चांसेस हैं, नॉट नेग्लिजिबल पर कम चांसेस हैं। और इसको एचसीएस वगैरह के अंदर जबकि वेरियस पीसीएस एग्जामिनेशन होते हैं, प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन होते हैं, स्टेट के जो सिविल सर्विसेज होते हैं, उसके अंदर इनको पूछा जा सकता है। और अगर इससे आप थोड़े से नीचे ग्रुप बी सर्विसेज के लिए आप ट्राई कर रहे हैं, है ना, इंस्पेक्टर एंड ऑल, उसकी पोस्ट के लिए आप ट्राई कर रहे हैं, तो भी ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। The ASW SWC ships are designed to undertake anti-submarine operations कहां पे? In coastal waters, low intensity maritime operations, इन्हें लाइमो बोलते हैं वैसे, mine laying operations and subsurface surveillance in littoral waters, है ना। तो ये इनका जो मेन काम है वो हमें वैसे भी समझ में आ रहा होगा, क्योंकि हमने जब ASW SWC किया था उसमें SW का मतलब ही शैलो वाटर्स है, तो इसका मतलब ये डीप ओशन की तरफ वहां पे इनके प्रोजेक्ट्स और इनके ऑपरेशंस जो हैं वो नहीं होंगे, इनके जो होंगे लिटोरल वाटर्स में ही होंगे और एंटी सबमरीन वॉरफेयर और शैलो वाटर्स के अंदर। ये हमने देख लिया है किसने बिल्ड किया है। प्राइमरी रोल क्या है इसका? To conduct anti submarine operations in the coastal waters, और ये हमने देख लिया है अभी, राइट। तो इसके अंदर जो मेन चीजें इंपॉर्टेंट है वो यही है कि अभय क्लास को रिप्लेस कर रहा है, है ना। अर्नाला क्लास की सबमरीन, अर्नाला क्लास का क्राफ्ट है ये, वन ऑफ एट अर्नाला है, टू ऑफ एट एंड्रॉट है। एंड्रॉट क्या चीज है? दैट इज एन आइलैंड जो कि कहां पे है? लक्षद्वीप के अंदर है, one of thirty six island, Androth island आपको वहां पे मिलेगा। अर्नाला आइलैंड के बारे में भी हमने डिस्कस किया था और अर्नाला नाम भी एक पर्टिकुलर वजह से रखा गया है, राइट। तो हमने जब हम Current Affairs की क्लास लगती है यहाँ पे फुल फ्लेज, उसके अंदर हम ये चीजों को भी बहुत जो है वो ज्यादा डिटेल में डिस्कस करते हैं कि इसका एग्जैक्टली मतलब क्या है, वाई दिस नेम ओनली। अगर छत्तीस आइलैंड्स हैं वहां पे, है ना, और दूसरी तरफ भी हमारे पास आइलैंड्स हैं, बहुत सारे आइलैंड्स हैं, यही नाम क्यों? तो इसका एक खास सिग्निफिकेंस है हमारी हिस्ट्री के अंदर, राइट। तो आप पुरानी वीडियो में जाएंगे तो वहां पे हमने INS अर्नाला का जो है डिस्कस किया हुआ है, आप सर्च करके जरूर वहां तक पहुंचिए, या फिर जिस प्लेलिस्ट में आप हैं अभी abhimanu IAS की To The Point की प्लेलिस्ट में आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो दिसंबर के आसपास का जो वीडियो में है आपको इसके ऊपर एक वीडियो मिल जाएगी, उसके अंदर इसको हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है कि वाई अर्नाला। अभी let me tell you about current affairs course which is already going on. इसकी थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी है जो हम यूज करते हैं। Number one, you get weekly PDFs. आपके डैशबोर्ड के अंदर, अभिपीडिया के डैशबोर्ड के अंदर आपको वीकली पीडीएफ्स मिलती हैं। अब उन पीडीएफ्स का क्या काम है कि जो मल्टीपल सोर्सेज हैं जो इंडिया में चलते हैं उन सब के थ्रू Current Affairs को क्यूरेट करके एक पीडीएफ में कन्वर्ट किया जाता है और हर हफ्ते आपको एक पीडीएफ मिलती है। अब जो मैं आपको बात बोल रहा था कि अर्नाला का क्या मतलब है, राइट, एंड्रॉइड क्या चीज़ है और शिप बिल्डर्स और ये जितनी ये सब क्या चीज़ें होती हैं, ये स्टैटिक पोर्शन में आता है। तो ये स्टैटिक पार्ट को भी हम साथ साथ उसी पीडीएफ के अंदर कवर कर देते हैं ताकि आपको एक ही पीडीएफ हफ्ते की पढ़ने की जरूरत पड़े। और ये कोई ज्यादा बड़ी पीडीएफ नहीं होती है, बहुत ही लिमिटेड पेजेस की 10, 12, 15 पेजेस ही आपको पर वीक की जो पीडीएफ मिलती है। 10 पेजेस पढ़ना हफ्ते में कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, बट आपके सोर्सेज सारे कवर हो जाते हैं इसके अंदर, इसके बाहर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती। Number 2, you get weekly classes. दो क्लासेस मिलती हैं आपको, एक सैटरडे को क्लास होती है और एक आपकी क्लास होती है मंडे को, राइट। और ये दोनों क्लासेस आपको ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट दोनों में अवेलेबल है। दैट मीन्स कि आपका ईज ऑफ एक्सेस है आपके पास, तो आप ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्मेट दोनों के अंदर ये क्लासेस को जो है एक्सेस कर सकते हैं, राइट। तो इन दो के थ्रू आपका Current Affairs कंप्लीटली कवर हो जाता है। क्लास के अंदर हम Current Affairs को एक रजिस्टर मेंटेन करते हैं, हर Current Affair को समझते हैं। इस क्लास के बाद में आपका जो, अ, डे टू डे, अ, सब्जेक्ट्स हैं, दूसरे सब्जेक्ट्स हैं जो चल रहे होते हैं आपके, राइट, स्टैटिक सब्जेक्ट्स हैं, जीएस के सब्जेक्ट्स हैं, इनके अंदर आपका स्कोर बहुत इंप्रूव हो जाता है क्योंकि हर एक सवाल के अंदर आपके पास करंट में कोई रेलिवेंस मिलती है आपको, एवरी क्वेश्चन, राइट। और अगर आप करंट रेलिवेंस किसी भी क्वेश्चन में लिखते हो तो अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट है तो आई डोंट थिंक कि आपको बताने की जरूरत है कि वो कितना ज्यादा, अ, आपके लिए फायदेमंद होगा, राइट। नंबर 3, यू गेट, इसका थोड़ा सा मैं इंक्रीज करता हूं इसे। Number 3, you get weekly tests. तो तीसरे नंबर पे आपको मिलता है वीकली टेस्ट्स मिलते हैं आपको। तो पहले वाली दो चीजें कि आपने क्लास लगाई है, आपने पीडीएफ पढ़ ली है, उसके बाद में इन सब चीजों को पक्का करने के लिए हफ्ते का आपका एक टेस्ट होता है, right. Once these 3 things are done, right, I don't think कि इसके बाहर आपको कोई सवाल आने वाला है Current Affairs का, राइट। और क्योंकि आप ये वीडियो यहां तक देख रहे हैं तो आपके लिए एक, अ, छोटा सा ऑफर है, that is you get a 7 days free trial. 7 दिन का फ्री ट्रायल है आपके पास, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। आप एक बारी क्लास में आइए, इंटरेक्टिव क्लास है, teacher is always watching the screen also, और ऑफलाइन भी आप लगा सकते हैं सामने बेंचेस के ऊपर बैठ के। यहाँ पे आप टीचर इज कॉन्स्टेंटली मॉनिटरिंग, अगर कोई सवाल है, कोई कमेंट है तो हम देखते रहते हैं उसको यहाँ पे, राइट। तो एक इंटरेक्टिव सी क्लास है, आपका दोनों फॉर्मेट के अंदर अवेलेबल है और 7 डेज का फ्री ट्रायल है। Link is in the description, please check it out. And this was today's topic, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल सा टॉपिक है। Thank you so much for watching. All the best for your examinations. My name is Rohit Garcha. You are watching To The Point and this is Abhimanyu IAS.